आज मैं लेके आई हूँ आपके लिए नींबू का अचार। मेरी स्ट्रिक से आप नींबू का अचार डालेंगे तो कभी ख़राब नहीं होगा और लॉन्ग टाइम तक इसको आप स्टोर करके रख सकते हैं। यहाँ पे हमने आधा किलो नींबू लिए हैं, उनको अच्छे से साफ़ कर लिया है। धोकर हम पोंछ कर लेंगे, बिल्कुल पानी नहीं रहना चाहिए और उसके बीज हम अलग से निकाल देंगे और इसको हम मिक्सर ग्राइंडर में दरदरा सा पीस लेंगे। जिस कढ़ाई में आपको नींबू का अचार बनाना है उसको गैस पर रखेंगे मीडियम आंच पर, और जो हमने पेस्ट बना है नींबू का वो हम डाल देंगे और दो से तीन मिनट के लिए हम भूनेंगे। मैं Ghar Sansar चैनल से Vimal Bhavsar आपका सभी का स्वागत करती हूँ। आप मेरी वीडियो को अंत तक ज़रूर देखिएगा। तीन से चार मिनट होने के बाद हल्का सा सॉफ्ट हो जाएगा अचार। अब हम इसमें मसाला डालेंगे। यहाँ पे हमने डाला है एक चम्मच काला नमक, जो कि इसके स्वाद को बहुत बढ़ाता है। उसके बाद डालेंगे हम एक चम्मच दरदरी पीसी हुई काली मिर्च, और हम डाला है एक चम्मच हमने यहाँ पे मिर्च पाउडर, और अब हम डालेंगे दो चम्मच सिंपल नमक। अब हम गुड़ डालेंगे, 500 ग्राम हमने गुड़ लिया है, अभी हम आधा गुड़ डालेंगे और इसको अच्छे से मैश करेंगे। उसके बाद हम वापस आधा सा गुड़ हम बारीक करके हम डाल देंगे। गुड़ को पिघलने तक हम पकाएंगे। ये 10 मिनट में फटाफट बनने वाला अचार है। ये अचार हमारा बन के तैयार है। अब आप इस चटनी को एक जार में निकाल लें। आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। Thank you.